JAI HIND DOSTO, Kaise hain aap log। तो आज हम बात करने वाले हैं हाल ही में रिलीज हुई Netflix film Texas Chainsaw Massacre के बारे में। दोस्तों ये 1978 में रिलीज हुई Texas Chainsaw Massacre का सीक्वल है। फिल्म की स्टार्टिंग में हमें एक न्यूज़ दिखाई जाती है जिसमें बताया जाता है कि 1973 की गर्मियों में पांच नौजवान टेक्सास में वैकेशन मनाने गए थे, लेकिन एक किलर ने उन पर जानलेवा हमला किया था जिसमें लगभग सभी लोग मारे गए थे। उन्हें मारने के लिए उसने हथौड़े, मीट हुक और चेनसॉ का इस्तेमाल किया था। उन नौजवानों में से सिर्फ एक लड़की ही सर्वाइव कर पाई थी। उस लड़की का नाम सैली है और उसने पुलिस को अपना बयान देने के बाद दोबारा उस खौफनाक हादसे की चर्चा किसी से नहीं करी। उसके बयान में उसने एक खूनी का जिक्र किया था जिसने इंसान की चमड़ी का मास्क पहना हुआ था और इसी वजह से वो उसका असली चेहरा नहीं देख पाई थी। फिर हमें लीला नाम की एक लड़की दिखाई जाती है जो कि टेक्सास के एक गैस स्टेशन में थी। वो वहाँ के ओनर से सैली के बारे में पूछती है तो वो उसे बताता है कि उस हादसे के बाद सैली पास ही में काम किया करती थी और वो तीस साल तक उस कातिल को ढूंढती रही, लेकिन वो कातिल उसे नहीं मिला। तभी उसकी बहन मेलोडी वहाँ पे आती है और उससे कहती है कि उन्हें यहाँ से चलना चाहिए। वो गैस स्टेशन का ओनर उनसे पूछता है कि आखिर वो लोग कहाँ पे जा रहे हैं, तो मेलोडी इस बात पे उसका मजाक उड़ाती है और वहाँ से चली जाती है। बाहर निकल के मेलोडी अपनी दोस्त दांते को ढूंढती है तो दांते उसे बताता है कि वो लोग वहाँ चलने के लिए तैयार हैं। दोस्तों दरअसल दांते और मेलोडी ने मिलकर वहाँ पे एक टाउन खरीदा था जो कि एक घोस्ट टाउन था और वहाँ पे डेवलपमेंट नहीं थी, इसीलिए वो अपने इन्वेस्टर्स को वो टाउन दिखाना चाहते थे ताकि वो वहाँ पे डेवलपमेंट कर सके। दांते वहाँ पे अपनी गर्लफ्रेंड को भी लाया होता है। तभी गैस स्टेशन पे एक आदमी आता है जिसने अपने पास गन रखी हुई थी। मेलोडी उसकी गन को देख के comment पास करती है तो वो आदमी भी उसे जवाब देता है। तभी दांते मेलोडी से कहता है कि उन्हें अब यहाँ से चलना चाहिए और वो लोग अपने खरीदे हुए टाउन में जाने के लिए निकल जाते हैं। तभी रास्ते में वो आदमी अपनी गाड़ी तेज से भगा के उनके सामने से गुजरता है, जिसे देख के वो लोग हैरान हो जाते हैं और उस पर चिल्लाते हैं। जब वो आगे बढ़ते हैं तो उन्हें सड़क पे दो शेरिफ दिखते हैं जो उन्हें रोक के उनसे पूछताछ करते हैं। शेरिफ अपना कार्ड दांते को देता है और उससे कहता है कि ये शहर बहुत खतरनाक है, तो अगर उन्हें उनकी ज़रूरत हो तो वो उन्हें कॉल ज़रूर करें। उसके बाद वो लोग अपने टाउन में पहुंचते हैं जो कि काफ़ी बड़ा था। वो वहां जाके प्लानिंग करने लगते हैं कि वो हर बिल्डिंग में कैसे डेवलपमेंट करेंगे। तभी वहां पे उन्हें वो आदमी दिखता है जो उन्हें गैस स्टेशन पे मिला था। मेलोडी दांते से पूछती है कि आखिर ये आदमी यहाँ पे क्या कर रहा है। वो आदमी उन्हें बताता है कि वो उनका कॉन्ट्रैक्टर है और वो बहुत जल्द यहाँ पे रेनोवेशन का काम शुरू करने वाला है। उसके जाने के बाद वो लोग एक बिल्डिंग में एक झंडा देखते हैं जो कि काफी गलत था। दांते और मेलोडी उस बिल्डिंग में दाखिल होते हैं उस झंडे को हटाने के लिए और हमें यहाँ दिखाया जाता है कि वो बिल्डिंग एक ऑर्फनेज हुआ करती थी। मेलोडी जब उस बिल्डिंग के अंदर पड़ी फोटोज को देखती है तो उसके अंदर एक बच्चा होता है जिसका चेहरा मिटा हुआ था। इधर दांते उस झंडे को खिड़की के रास्ते निकालने की कोशिश करता है लेकिन उसका हाथ वहां तक नहीं पहुंचता। जब वो नीचे मेलोडी के पास आके उसे ये बात बताता है तो वो लोग अपने सामने एक बूढ़ी लेडी को देखते हैं जो उनसे कहती है कि उनके घर में उनका स्वागत है। उसे देख के वो दोनों हैरान हो जाते हैं क्योंकि उन्हें लग रहा था कि शायद यहाँ पे कोई नहीं रहता।
वो लेडी उन्हें बैठाती है और उन्हें चाय पिलाती है। वो उनको बताती है कि बहुत साल पहले वो यहाँ पे एक ऑर्फनेज चलाया करती थी। मेलोडी उससे कहती है कि बैंक ने इस जगह को जब्त कर लिया था और उसके बाद भी वो यहाँ पे कैसे रह पा रही है। वो लेडी उनसे कहती है कि उसने सारे पैसे बैंक को भर दिए थे और ये जगह अब भी उसी की है। दांते को उस बूढ़ी औरत की बात पे यकीन नहीं होता, इसीलिए वो बाहर जाके शरीफ को कॉल करता है मदद लेने के लिए। वो बूढ़ी औरत मेलोडी को बताती है कि वो झंडा उसके दादा का हुआ करता था और वो ये जगह छोड़ के नहीं जाना चाहती है क्योंकि ये उसकी फैमिली की आखिरी निशानी है। तभी सीढ़ियों पे एक बड़ा सा आदमी आता है जिसे देख के मेलोडी डर जाती है। वो बूढ़ी औरत उसे अपना बच्चा मानती है और उससे कहती है कि वो चिंता ना करे, यहाँ पे सब कुछ ठीक है। ये सुन के वो बड़ा सा आदमी वहाँ से चला जाता है और वो बूढ़ी औरत मेलोडी को बताती है कि वो यहाँ का आखिरी ऑर्फन बच्चा है और वो अब तक उसका ख्याल रख रही है। तभी वहाँ पे शरीफ आ जाता है जो उस लेडी को वहाँ से जाने के लिए कहता है। शरीफ की बात सुन के उस लेडी को हार्ट अटैक आता है और उसकी हालत गंभीर हो जाती है। तभी वो बड़ा सा आदमी नीचे आता है और अपनी माँ को उठा लेता है। शरीफ उन्हें अपनी गाड़ी में बैठाता है और उनसे कहता है कि उन्हें हॉस्पिटल जाना होगा। दांते की गर्लफ्रेंड भी उनके साथ जाती है ताकि वो उस लेडी की मदद कर सके। वो दांते से कहती है कि वो जल्द ही वापस आ जाएगी, वो लोग इन्वेस्टर्स को हैंडल करें। जब शरीफ अपनी गाड़ी लेके वहां से जाने लगता है तो वो बड़ा सा आदमी मेलोडी को घूरता है क्योंकि उसे उस पर बहुत ही गुस्सा आ रहा था। उनका कॉन्ट्रैक्टर उस लेडी के झंडे को नीचे उतार के फेंक देता है जिससे उस आदमी को और ज्यादा गुस्सा आने लगता है। तभी इन्वेस्टर्स वहां पे आ जाते हैं और वो लोग उन्हें वो जगह दिखाना शुरू करते हैं। लीला अपनी बहन से कहती है कि जो भी उसने किया वो बहुत ही गलत था, तो मेलोडी उससे कहती है कि उन्हें उस लेडी के साथ ऐसा करना ही पड़ा। इधर शरीफ जब उस लेडी को हॉस्पिटल ले जा रहा होता है तो वो वहीं पे अपना दम तोड़ देती है। ये देख के वो बड़ा सा आदमी रोने लगता है क्योंकि वो उसे अपनी माँ मानता था। वो उसे उठाने की कोशिश करता है लेकिन वो बूढ़ी औरत नहीं उठती। तभी डेप्यूटी उसका हाथ पकड़ता है और उससे कहता है कि उसकी माँ मर चुकी है। इससे उस आदमी को गुस्सा आ जाता है और वो उसका हाथ तोड़ देता है। डेप्यूटी अपनी गन निकालता है उसे शूट करने के लिए, लेकिन तभी वो आदमी उसकी हाथ की टूटी हुई हड्डी उसकी गर्दन में घुसा देता है और डेप्यूटी जब गोली चलाता है तो वो उसका हाथ मोड़ देता है, जिससे वो गोली शरीफ को लग जाती है जो कि ड्राइविंग कर रहा था और इसी कारण वर्ष उस गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। इधर उस टाउन में मेलोडी ऑक्शन कर रही होती है और सभी लोग वहां की जगह खरीद रहे थे। लीला अपने कॉन्ट्रैक्टर विक्टर के पास जाती है और उससे बातें करती है। वो उसके पास एक गन को देखती है और उससे पूछती है कि क्या ये गन चलती है, तो विक्टर उस गन की गोलियां निकाल के उसे वो गन थमाता है। वो उससे पूछता है कि क्या उसने पहले कभी गन चलाई है, तो लीला उसे बताती है कि उस पर गन चलाई गई है। विक्टर उससे पूछता है कि क्या उसके पियक्कड़ बाप ने उस पर गन चलाई थी, तो लीला स्टोन बुखाई का नाम लेती है जहाँ पे एक हादसा हुआ था और वो उस हादसे से बाहर नहीं निकल पाई थी। इधर मेलोडी जब फोन चेक करती है तो उसे ड्रेक की गर्लफ्रेंड का मैसेज मिलता है जिसमें वो उसे बताती है कि वो लेडी मर चुकी है। मेलोडी ये बात ड्रेक को बताती है जिसे सुन के वो दोनों हैरान हो जाते हैं क्योंकि वो लेडी उन दोनों की वजह से ही मरी थी। मेलोडी तुरंत अपनी बहन लीला के पास जाती है और उसे बताती है कि वो बूढ़ी औरत मर चुकी है और उनपे कोई केस ना बने, इसीलिए वो दोनों यहाँ से जल्द से जल्द निकल रहे हैं।
ये सुन के लीला हैरान हो जाती है और वो दोनों वहां से जाने लगते हैं और विक्टर उन दोनों की बातें सुन लेता है। इधर शेरिफ की गाड़ी में जब ड्रेक की गर्लफ्रेंड की आंखें खोलती है तो वो अपने आप को जख्मी पाती है। वो गाड़ी में देखती है तो उसे दोनों शेरिफ की लाशें वहां पे दिखती हैं, लेकिन वहां से वो बड़ा सा आदमी अपनी माँ को लेके गायब था। तभी वो साइड मिरर में उस आदमी को देखती है जो अपनी माँ की लाश से उसका चेहरा काट रहा था। दांते की गर्लफ्रेंड रेडियो से किसी से कांटेक्ट करने की कोशिश करती है और मदद मांगती है। तभी वो उस बड़े से आदमी को देखती है जिसने अपनी माँ का चेहरा निकाल लिया था और उसके बाद वो उसके चेहरे को अपने चेहरे पे लगाता है, जिससे हमें पता चलता है कि वही लेदर फेस है। दांते की गर्लफ्रेंड जब ये देखती है तो वो रेडियो पे ये सारी बात बताती है और उसकी बातें वो गैस स्टेशन का मालिक सुन लेता है, जिसे सुन के वो काफी हैरान हो जाता है। तभी दांते की गर्लफ्रेंड देखती है कि शेरिफ अभी जिंदा है। वो उससे मदद मांगती है, लेकिन तभी लेदर फेस वहां पे आ जाता है। ये देख के वो सोने का नाटक करती है और लेदर फेस उस शेरिफ को बुरी तरह पीटता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। कुछ देर बाद वो वहां से भागने की कोशिश करती है, लेकिन लेदर फेस उसके सामने आ जाता है और उसका गला पकड़ के वो उसका पेट काट देता है, जिससे उस लड़की की वहीं पे मौत हो जाती है। उसके बाद लेदर फेस टाउन की ओर बढ़ता है अपनी माँ की मौत का बदला लेने के लिए। इधर मेलोडी जब अपनी बहन के साथ वहां से जाने वाली होती है तो विक्टर वहां पे आके सारी गाड़ियों की चाबी चुरा लेता है। दांते उससे पूछता है कि वो ऐसा क्यों कर रहा है, तो वो उसे बताता है कि उन लोगों ने उस बूढ़ी लेडी को मार दिया है और वो ये देखना चाहता है कि क्या सच में वो प्रॉपर्टी उनकी है जहां वो बूढ़ी लेडी रह रही थी। ये सुन के दांते बस में जाता है उस प्रॉपर्टी के कागजात लेने के लिए, लेकिन उस प्रॉपर्टी के पेपर्स उसे वहां पे नहीं मिलते। ये सुन के मेलोडी को लगता है कि शायद वो प्रॉपर्टी उसी औरत की थी और उन्होंने गलती कर दी। वो दांते से पूछती है तो दांते उससे बोलता है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, हो सकता है कि वो अपने ऑफिस में ही कागजात भूल गया हो। इधर वो गैस स्टेशन का ओनर सैली को फोन करता है और उसे बताता है कि लेदर फेस वापस आ गया है। ये सुन के सैली उससे बदला लेना चाहती है और वो तैयार हो जाती है वहां पे जाने के लिए। वो अपनी गाड़ी में ढेर सारी गन्स रख लेती है उसका सामना करने के लिए और फिर वो अपने दोस्तों की फोटो देखती है जिनको लेदर फेस ने मारा था। इधर दांते और मेलोडी उस बूढ़ी लेडी के घर में जाते हैं उसके घर के कागजात को ढूंढने के लिए। मेलोडी उस बूढ़ी के कमरे में जाती है और उन कागजात को ढूंढती है। उसे वहां पे उस बूढ़ी लेडी की एक तिजोरी मिलती है जिसे वो खोलती है और उसके अंदर उसे उसकी प्रॉपर्टी के पेपर्स मिलते हैं, जिससे उसे पता चल जाता है कि वो लेडी सच बोल रही थी कि वो प्रॉपर्टी उसी की है। तभी वो वहां पे किसी के आने की आवाज सुनती है जिसे सुन के वो डर जाती है। दांते उस आवाज का पीछा करते हुए किचन में पहुंचता है, जहां वो अपने सामने लेदर फेस को पाता है, जिसे देख के वो काफी डर जाता है। लेदर फेस दांते का गला काट देता है, जिससे उसका काफी खून निकलने लगता है और उसकी वहीं पे मौत हो जाती है। मेलोडी जब नीचे आती है तो वो लेदर फेस को देख के काफी डर जाती है और वो तुरंत उस बूढ़ी लेडी के क्लोजेट में जाके छुप जाती है। तभी लेदर फेस ऊपर आके उस क्लोजेट को खोलता है और उसके अंदर से वो अपनी माँ की फेवरेट ड्रेस को निकाल के बहुत रोता है और अपने माँ के कटे हुए चेहरे पे वो मेकअप लगाता है उसकी याद में। तभी वो वहां पे आए इन्वेस्टर्स की आवाज सुनता है और खिड़की के बाहर वो कई सारे लोगों को देख के काफी गुस्सा करने लगता है।
वो तुरंत वहां से नीचे जाता है उन्हें मारने के लिए और मौका देख के मेलोडी उस क्लोजेट से बाहर निकल के भागने का फैसला करती है। तभी लेदरफेस वापस बेडरूम में आ जाता है तो वो बेड के नीचे जाके छुप जाती है। वो अपने साथ एक हथौड़ा लाया था जिससे वो दीवार को तोड़ने लगता है। इधर दांते अभी जिंदा था और तभी उसकी आंखें खुलती हैं। वो किसी तरह उस घर से बाहर निकलता है और विक्टर उसे देख लेता है। जब वो उसके पास जाता है तो उसका कटा हुआ मुंह देख के वो काफी हैरान हो जाता है। ये दांते से पूछता है कि ये उसके साथ किसने किया है, लेकिन इससे पहले दांते उसे कुछ बता पाता उसकी मौत हो जाती है। विक्टर वहां खड़ी एक लड़की से बोलता है कि वो तुरंत पुलिस को कॉल करे और खुद गन लेके उस घर के अंदर जाता है कातिल को मारने के लिए। इधर लेदरफेस उस दीवार को तोड़ता है और उसके अंदर उसने अपना चेनसॉ छुपा रखा था। वो अपना चेनसॉ बाहर निकालता है और जमीन पे रख के उसे स्टार्ट करने लगता है, लेकिन तभी विक्टर वहां पे आ जाता है और लेदरफेस से लड़ने लगता है। लेदरफेस उसके पैर पे हथौड़ा मारता है जिससे उसका पैर टूट जाता है। उसके बाद लेदरफेस एक कांच में उसका गला मारता है जिससे उसके गले से खून निकलने लगता है और वो जमीन पे गिर जाता है। तभी वो मेलोडी को बेड के नीचे छुपा हुआ देखता है तो वो अपनी जेब से उसकी गाड़ी की चाबियां निकालता है उसे देने के लिए, लेकिन तभी लेदरफेस उसके सर पे हथौड़ा मार देता है जिससे उसकी मौत हो जाती है। इधर सैली जब टेक्सास में पहुंचती है तो रास्ते में उसे शेरिफ की गाड़ी दिखती है। उसे वहां पे शेरिफ और उस लड़की की लाश के साथ उसकी माँ की भी लाश मिलती है जिसका चेहरा काट के उसने मास्क बनाया था। ये देख के सैली समझ जाती है कि ये लेदरफेस का ही काम है और वो उसे मारने के लिए उस टाउन की ओर बढ़ती है। इधर वो लड़की समेत सभी लोग बस में बैठे होते हैं और लीलो जब उससे कहती है कि वो बाहर जाना चाहती है तो वो लड़की उसे रोकती है। लीलो उसकी नहीं सुनती और बस का गेट खोल के वो मेलोडी को ढूंढने जाती है। रास्ते में उसे डांटे की लाश मिलती है जिसे देख के वो काफी हैरान हो जाती है। इधर मेलोडी उन चाबियों को लेके दबे पांव वहां से भागने की कोशिश करती है, लेकिन लेदरफेस उसे देख लेता है और अपना हथौड़ा उसे फेंक के मारता है जिससे वो गिर जाती है। उसके बाद वो अपना चेनसॉ स्टार्ट करके उसकी ओर बढ़ता है और मेलोडी अंडरग्राउंड से भागने का फैसला करती है। उसे एक खिड़की दिखती है जिसकी ओर वो जाने लगती है, लेकिन लेदरफेस अपने चेनसॉ से जमीन में मारता है ताकि वो मेलोडी को काट सके। ये देख के मेलोडी नीचे ही छुप जाती है और लेदरफेस उसे ढूंढने लगता है। तभी मेलोडी लाइला की आवाज सुनती है जो उसे पुकार रही थी। ये सुन के वो रोने लगती है तो लेदरफेस उसकी आवाज सुन लेता है। वो चेनसॉ जमीन में चलाता है उसे मारने के लिए, लेकिन तभी लीला वहां पे आके खिड़की को तोड़ देती है और अपनी बहन को लेके वहां से भागने लगती है। वो दोनों भाग के बस में पहुंचती हैं जहां मेलोडी ड्राइवर को चाबी देती है और उससे कहती है कि जल्द से जल्द वो बस यहाँ से निकाले। ड्राइवर तुरंत बस को स्टार्ट करके आगे बढ़ता है, लेकिन तभी वो लेदरफेस को देखता है तो वो बस को रोक देता है। उसे लगता है कि शायद कोई छूट गया है तो वो बाहर जाता है देखने के लिए। तभी लेदरफेस उसका कटा हुआ सर बस में फेंकता है जिसे देख के सभी डर जाते हैं और उसके बाद वो बस के अंदर आता है जिसे देख के सभी उसकी फोटो निकालने लगते हैं। लीला जब उसे देखती है तो वो समझ जाती है कि वो लेदरफेस है। तभी लेदरफेस अपना चेनसॉ स्टार्ट करता है और एक एक करके सबको मारने लगता है। एक बंदा वहां पे लाइव कर रहा होता है और लाइव पे ये सब देख के सभी लोग डर जाते हैं।
मेलोडी और लाइला बस के पिछले हिस्से में जाके छुप जाती हैं और उसकी ऊपर की खिड़की तोड़ के वहां से बाहर निकलने का प्लान करती हैं। लेदरफेस सबको अपने चेन सॉ से काट डालता है, जिससे सभी की मौत हो जाती है और उसके बाद उसे बस के पिछले हिस्से से आवाज आती है तो वो मेलोडी पे हमला कर देता है। लीला किसी तरह बस के ऊपर चली जाती है, लेकिन मेलोडी नीचे ही रह गई थी। लेदरफेस दरवाजे के अंदर छेद करके उसे खोलने की कोशिश करता है तो मेलोडी एक बॉटल ओपनर उसके हाथ में घुसा देती है, जिससे वो अपना हाथ पीछे कर लेता है और मौका पाकर लीला मेलोडी को ऊपर खींच लेती है और वो दोनों वहां से भागने लगती हैं। तभी सैली वहां पे अपनी गाड़ी लेके आती है, जो उन दोनों को अपनी गाड़ी में बैठा लेती है। लीला और मेलोडी उसे बताती है कि एक पागल किलर है जिसने उनके दोस्तों को मार डाला है। सैली उनसे कहती है कि उस किलर का नाम लेदरफेस है और वो पचास साल से इस पल का इंतजार कर रही थी कि कब वो सामने आए और वो अपने दोस्तों की मौत का उससे बदला ले। मेलोडी उससे कहती है कि वो तुरंत यहाँ से चले, तो सैली अपनी गाड़ी को वहीं पे खड़ा करके गन निकालती है और उन दोनों से कहती है कि वो उन्हें एज अ बेट इस्तेमाल करेगी। वो शॉटगन लेके लेदरफेस के घर में जाती है, जहां वो उसे खून से लथपथ देखती है। वो उस पर गन तान के उससे कहती है कि क्या वो उसे याद है, तो लेदरफेस उसका कोई भी जवाब नहीं देता। सैली उससे कहती है कि उसने उसके दोस्तों को मार डाला था और वो उसे कैसे भूल सकता है। ये सुन के लेदरफेस अपना चेनसॉ उठाता है और उन लड़कियों को मारने के लिए जाता है। वो उन पे हमला कर देता है और उन्हें जान से मारने वाला होता है, लेकिन तभी सैली उसे शूट करती है, जिससे उसे कोई असर नहीं होता। सैली उसे बताती है कि वो वही लड़की है जो उसके चंगुल से भाग निकली थी और ये सुन के लेदरफेस वहां से भाग जाता है। सैली उन लड़कियों को चाबी देती है और उनसे कहती है कि वो दोनों यहाँ से चली जाएं। तभी वो लेदरफेस के चेनसॉ की आवाज सुनती है तो वो उसकी ओर जाती है। लेदरफेस सैली पे हमला कर देता है और वो उसका डट के सामना करती है। वो उसके मुंह पे शॉटगन लाती है और उसे चलाने वाली होती है, लेकिन तभी वो शॉटगन जाम हो जाती है। उसके बाद वो अपना चाकू निकाल के उसके पेट में घुसाती है, जिससे उसे कोई भी असर नहीं होता। तभी वो अपने चेनसॉ से सैली के दो टुकड़े कर देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। ये देख के मेलोडी गाड़ी स्टार्ट करती है और उससे वो लेदरफेस को कुचलने वाली थी, लेकिन लेदरफेस गाड़ी की ओर अपना चेनसॉ फेंकता है, जिससे मेलोडी डिस्ट्रैक्ट हो जाती है और उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है, जिससे वो दोनों जख्मी हो जाती हैं। मेलोडी के पैर में एक रॉड घुस जाती है, जिससे वो बाहर नहीं निकल पाती। वो अपनी बहन को बताती है कि वो एक स्ट्रॉन्ग लड़की है और वो यहाँ से भाग निकले ताकि वो अपनी जान को बचा सके। ये सुन के लीला वहाँ से भाग जाती है और तभी लेदरफेस वहाँ पे आता है। मेलोडी लेदरफेस से कहती है कि उन्होंने जो उसकी माँ के साथ किया वो बहुत गलत था और वो उसके लिए बहुत ही क्षमा प्रार्थी है। ये सुन के लेदरफेस अपना चेनसॉ स्टार्ट करता है और उसे काटने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन तभी लीला विक्टर की गन लेके वहां पे आती है और लेदरफेस पे तान देती है। वो उस गन को चलाना नहीं जानती थी, इसीलिए वो उसे नहीं चला पाती और लेदरफेस अपना चेनसॉ लेके उसका पीछा करने लगता है। वो उसे पकड़ लेता है और अपने चेनसॉ से उसे जान से मारने वाला होता है, लेकिन तभी सैली उसे शूट कर देती है जो कि अभी जिंदा थी और इससे लेदरफेस वहां से भाग निकलता है और लीला की जान बच जाती है। लीला फिर सैली के पास जाती है उसकी मदद करने के लिए। सैली उसे बताती है कि अगर वो भागती रही तो लेदरफेस उसका पीछा करता ही रहेगा। वो उसे शॉटगन देती है और उससे कहती है कि उसे लेदरफेस का खेल खत्म करना होगा और ये कह के सैली वहीं पे दम तोड़ देती है।
उसकी बात सुन के लीला शॉटगन लेके घर में जाती है उसे मारने के लिए, लेकिन तभी लेदरफेस उस पर हमला करता है और उसे पानी में लेके कूद जाता है। कुछ देर बाद लीला बाहर निकलती है और अपनी शॉटगन की ओर जाने लगती है और तभी लेदरफेस भी बाहर निकल के अपना चेनसॉ स्टार्ट करता है और उसकी टांगों में मारता है, जिससे वो चेनसॉ उसकी टांग में लगता है और वो गिर जाती है। उसके बाद वो उसे मारने के लिए आगे बढ़ता है तो मेलोडी वहां पे आके उस पर हमला कर देती है। वो मेलोडी को उठा के पटक देता है और उसे मारने जाता है, लेकिन तभी लीला उसके सामने शॉटगन लेके आती है और उसे शूट करती है। उसके शॉटगन की गोली खत्म हो जाती है और लेदरफेस को उससे कोई असर नहीं होता। मेलोडी उसी का चेनसॉ उठाती है और उसे स्टार्ट करके वो उसके मुंह पे मारती है, जिससे लेदरफेस पानी में गिर जाता है और उसका शरीर तैरने लगता है, जिससे उन दोनों को लगता है कि शायद वो मर चुका है। अगली सुबह वो दोनों बहनें गाड़ी में बैठती हैं और वहां से जाने लगती हैं। वो गाड़ी को ऑटो पायलट पे सेट कर देती हैं और बातें करती हैं। तभी लेदरफेस वहां पे आ जाता है जो कि अभी जिंदा था। वो मेलोडी को गाड़ी की खिड़की से खींच लेता है और अपने चेनसॉ से उसका सर धड़ से अलग कर देता है, जिससे मेलोडी की वहीं पे मौत हो जाती है। लीला अपनी बहन की यह हालत देख के बहुत रोती है और लेदरफेस उसकी बहन का कटा हुआ सर उसे दिखा के अपने चेनसॉ को घुमाता है। दोस्तों इसी के साथ ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें दिखाया जाता है कि लेदरफेस अपने पुराने घर में रहने के लिए जा रहा है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। यानी दोस्तों इस मूवी में भी सिर्फ एक ही विक्टिम सर्वाइव कर पाई और आगे क्या होता है ये हमें नेक्स्ट पार्ट में पता चलेगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप हमें comment सेक्शन में जरूर बताएं। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं नोटिफिकेशंस के लिए। और मूवी लिंक्स के लिए आप हमें Telegram पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।